दोस्तों, हम लोग अभी इस वीडियो के अंदर indian polity के Fundamental Rights यानी मूल अधिकार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों को पूरे डिटेल एक्सप्लेन के साथ पढ़ने वाले हैं। और आप दोस्त किसी भी प्रकार की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो आपके लिए वीडियो अति महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो से आप लोगों को परीक्षा में प्रश्न मूल अधिकार से संबंधित देखने के लिए निश्चित रूप से मिलेगा। इसलिए वीडियो के अंदर आप लोग शुरू से अंत तक जुड़े रहिएगा और आप अपने दोस्तों को इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और एक कमेंट बॉक्स में कमेंट अच्छा सा जरूर कीजिएगा। तो इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं, अंत तक रहिएगा, बने रहिएगा। मूल अधिकार यानी Fundamental Rights, Fundamental Rights की बात करें तो मूल अधिकार फंडामेंटल राइट्स भारतीय संविधान के भाग तीन के अंदर है। भारतीय संविधान के किस भाग के अंदर नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? भाग तीन के अंदर। और भाग तीन अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद 12 से 35 के बीच में हम लोग मौलिक अधिकार से संबंधित प्रश्न को पढ़ेंगे। और मौलिक अधिकार का प्रावधान यूएसए अमेरिका के संविधान से लिया गया है। मौलिक अधिकार का प्रावधान भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया? तो ध्यान रखिएगा, अमेरिका के संविधान से भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार का प्रावधान लिया गया है। मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के भाग तीन के अंदर रखा गया है और अनुच्छेद 12 से 35 के बीच में है। संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति किसे प्रदान की गई है? संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को प्रदान की गई है। मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को प्रदान की गई है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेरह संवैधानिक प्रावधानों को संसद तथा राज्य विधान मंडलों द्वारा बनाए गए नियम कानूनों को कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। आगे का प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का मुख्य उद्देश्य किसके संदर्भ में संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करता है? संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह के अंदर किसके द्वारा? तो मौलिक अधिकारों के द्वारा। आगे का प्रश्न है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार का विस्तार किस अनुच्छेद में है? समानता का अधिकार का विस्तार अनुच्छेद चौदह से अठारह के बीच में है।
आगे है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समता का अधिकार, राइट टू इक्वलिटी से संबंधित है? यानी कि समता का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर है? तो अनुच्छेद नंबर चौदह के अंदर है समता का अधिकार, राइट टू इक्वलिटी। आगे है, जन्म, लिंग, मूल वंश, जाति, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है जिसे समानता का अधिकार के अधीन वर्गीकृत किया गया है। यानी किसी भी व्यक्ति को जन्म, लिंग, मूल वंश, जाति, धर्म आदि के आप विभेद नहीं कर सकते हैं। अगर करते हैं तो इसका मतलब है अनुच्छेद पंद्रह का उल्लंघन कर रहे हैं। आगे है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को किस अनुच्छेद के साथ समग्रता में रखकर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है? यह है अनुच्छेद चौदह तथा अनुच्छेद सोलह। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को किस अनुच्छेद के साथ समग्रता में रखकर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार प्रदान किया गया? अनुच्छेद चौदह तथा अनुच्छेद सोलह। आगे प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में कौन सा एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की गारंटी प्रदान करता है? ये अनुच्छेद सोलह एक अनु, और अनुच्छेद सोलह दो के अंदर रखा गया है। आगे बात करते हैं संवैधानिक उपबंध की बात करते हैं तो संवैधानिक उपबंध दो प्रकार के हैं। एक तो है केवल भारतीय नागरिकों को मूल अधिकार प्राप्त है और दूसरा है भारतीयों एवं विदेशी नागरिक नागरिकों को मूल अधिकार प्राप्त। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं दोस्तों, भारतीय नागरिकों को जो मूल अधिकार प्राप्त है वो क्या क्या है। तो पहला है धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, ये अनुच्छेद पंद्रह के अंदर है। आगे है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, यह है अनुच्छेद सोलह में है। इसका मतलब ये हुआ भारत के प्रत्येक नागरिकों को किसी भी सरकारी गवर्नमेंट जॉब्स की निकलती है, यानी किसी भी प्रकार का सरकार के द्वारा वैकेंसी हो या कोई समान अवसर हो, उसमें प्रत्येक नागरिकों को समान अवसर मिला मिलेगा। ये किस अनुच्छेद के अंदर है? तो अनुच्छेद सोलह के अंदर है। आगे है वाक एवं अभिव्यक्ति, शांतिपूर्ण एवं सशस्त्र रहित सम्मेलन करने, संघ एवं सरकारी समिति बनाने, भारत के राज्य क्षेत्र में अवधारण संरचना एवं बसने तथा व्यापार करने की स्वतंत्रता, ये अनुच्छेद 19 के अंदर रखा गया है।
आगे है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण अनुच्छेद 29 के अंदर। अल्पसंख्यक वर्गों को हितों का संरक्षण जो किया गया है वो अनुच्छेद 29 में है। आगे है शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार ये अनुच्छेद 30 के अंदर है। इस तरह से अब हम लोग जान लेते हैं भारतीय एवं विदेशी नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार जो दिया गया वो क्या क्या है। विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण ये अनुच्छेद 14 के अंदर है। आगे है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संदर्भ में संरक्षण अनुच्छेद 20 के अंदर है। जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 में है। शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 21 ए के अंदर है। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध का संरक्षण अनुच्छेद 22 में है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 24 के अंदर है। धर्म एवं संस्कृति की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25, 26, 27 और 28 के बीच है। धर्म एवं संस्कृति की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25, 26, 27 एवं 28 के बीच में है। आगे है संविधान के किस अनुच्छेद में अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया? अस्पृश्यता यानी छुआछूत का अंत किया गया है, ये अनुच्छेद 17 के अंदर। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर छुआछूत का अंत यानी अस्पृश्यता का अंत किया गया, तो ये अनुच्छेद नंबर 17 के अंदर कहा गया है। संविधान के अस्पृश्यता पर परिभाषित नहीं है। अस्पृश्यता निवारण अधिनियम 1955 के अंतर्गत अस्पृश्यता को बढ़ावा देना एक दंडनीय अपराध है। आगे है अनुच्छेद 18 का संबंध है उपाधियों के अंत से। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। उपाधियों का अंत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर है, तो अनुच्छेद नंबर 18 के अंदर उपाधियों का अंत से संबंधित है। आगे है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल मूल अधिकार का प्रावधान किया गया? अनुच्छेद 19। वाक एवं अभिव्यक्ति यानी आपको बोलने का अधिकार दिया गया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 के अंदर। भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ प्रेस का प्रत्यक्ष प्रावधान नहीं है, परंतु स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के अंतर्निहित है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है, तो अनुच्छेद नंबर 19 ए के अंदर प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है। आगे है भारतीय संविधान में आर्थिक समानता यानी इकोनॉमिक इक्वलिटी समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है। आर्थिक समानता जो है ये समानता मौलिक अधिकार के अंदर नहीं है, तो इस नहीं है। तो इस तरह से दोस्तों हम भारतीय संविधान के अंदर जो मौलिक अधिकार है उस मौलिक अधिकार से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न बना पार्ट वन के अंदर वो बताने का प्रयास किए। हम आप लोगों के लिए अगले दिन इसी को आगे कंटिन्यू करके पार्ट टू आप लोगों के लिए लाएंगे और उसमें भी जो इम्पोर्टेंट प्रश्न बनेगा वो भी आप लोगों के सामने हम रखेंगे और उसको पूरे एक्सप्लेन करेंगे। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए अत्यंत उपयोगी साबित होने वाला, इसलिए एक जाते जाते एक कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट जरूर करते जाएं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। अगले क्लास में हम लोग अगले दिन फिर से मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।